Hello and welcome in MyTech Valley, C Programming Series के Lecture No. 17, सत्रवे Lecture पर हम आ गए हैं तो आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है relational operator, ठीक है? relational operator देखिए आप जब कोई condition मनाएंगे, मतलब मैं पिछले lectures में वैसे बता चुका हूँ कि condition timeology ठीक है लेकिन boolean entity नहीं होती है C में तो चलो फिर भी condition word यूज करते हैं जब हम condition बनाएंगे तो हम less than operator, greater than operator, equality check करेंगे, not equality check करेंगे ठीक है? तो relation check करेंगे, दो variables के बीच में या एक के साथ भी होता है relational तो देखें कैसे, जो है, C में relational operators काम करते हैं, वो देखते हैं, C या C++ ये दोनों के लिए topic है ठीक है? क्योंकि दोनों में कोई फर्क नहीं है, इस topic के लिए, तो शुरू करें जी, देखें, सबसे पहले हम बात करते है है, equality operator की, ठीक है? ये equality operator कैसे काम करता है, save कर लेते हैं आज का lecture है, lecture 17 अब देखें, आपको अगर याद हो, पिछले lectures पर मैंने बताया था कि operator का मतलब क्या होता है मीनिक, operator का मतलब होता है, कि वो कुछ return करेगा, ठीक है? अब return करने का क्या मतलब हुआ है आपर? देखें, ये जो equality operator है, ये binary operator है binary means ये दो argument लेता है, और return क्या करता है? ठीक है? return करता है 1 और 0, देखें, जितने भी relational operator है, वो या तो 1 return करते है, या 0 return करते है मतलब ये 1 return करेगा, कब? यदि x बराबर हुआ y के ठीक है? और 0 return करेगा, कब? otherwise ठीक है? तो ये इसकी definition है, कि आप देखें कैसे? मैं वो दिखाता हूँ आपने लिखा 10 equal to 20, अब मैं इस expression की value ये एक expression बना, मैं देखना चाहता हूँ कि ये expression की value क्या आती है? अब आप कहेंगे सर ये तो condition है, देखें, अगर आपने जो हमारा lecture number 13 है, selection control statement, उसमें मैंने आपको बताया था कि if का syntax होता है if के syntax में जो जहाँ पर आप condition लिखते हैं वहाँ पर integer की requirement होती है ठीक है? तो जब आप लिखते हैं माली जे आप if के अंदर condition में लिख रहे हो 10 equal to equal to 20 तो basically 10 equal to equal to 20 एक integer written कर रहा होगा जो if understand करेगा और if की definition आप उस lecture में जाकर देखें अगर आपने नहीं देखा है तो तो उसकी definition क्या थी? कि positive और negative के case में अंदर आ जाओ और zero के case में exit कर जाओ तो देखिए इसी लिए ही जितने भी relational operators है ना यह या तो one generate करते हैं मतलब positive और या zero generate करते हैं इसके लावा कोई दूसरा value generate नहीं होती ठीक है? चलो इसको test करते हैं, save करते हैं इसको save हो गया यह control s से save कर लिया, compile करते हैं, save करते हैं, save हो गया control s से compile करते हैं compile हो गया, run, आप देखिए यहाँ पर zero आया, क्यों? क्योंकि 10 equality 20 तो यह बराबर तो होते नहीं है, इसलिए return हुआ zero हम क्या कर रहे हैं? हम इस expression की value यहाँ पर return करा कर देख रहे हैं ठीक है जी, कोई doubt? अच्छा, अब अगला operator देखते हैं, देखें इसी की तरह एक operator ओर है, not equality यह क्या है, अगर x equal to है y के, तो return करेगा zero, otherwise one, यह reverse है ठीक है, तो देखें, हम यहाँ पर ऐसे लिखते हैं, 10 आपको दिखता भी रहे, इसके इन पर equal to 20 का result यह है, next, 10 not equal to 20 का result यह है, इसमें आप equality value का भी देख सकते हैं, उससे भी clear हो जाएगा, अब देखिए, इसको एक में बराबर कर लेता है, save किया, compile और run, आप देखिए जी, 10 equal to equal to 20, 0, ठीक है, यह वाला पहला statement, क्योंकि यह बराबर नहीं है, तो 0 आगया, 10 equal to equal to 10, दोनों बराबर है, दोनों बराबर है, तो 1 रिटन हुआ, 10 not equal to 20, दोनों बराबर है और not equality है तो 0 ठीक है अच्छा अब इसी तरह से और आगे चलते हैं देखिए less than operator यदी x less than है किस से y से तो 1 जन नेट होगा otherwise 0 जन नेट होगी return होगी save किया आप नीचा आते हैं अब देखते हैं आपर आप देखिए 10 less than 20 ठीक है 10 less than 20 और 10 less than 10 और 10 less than 30 इन तीनों का देखते हैं रिजल्ट क्या आता है compile और run हाँ जी देखिए 10 less than 20 वन आ गया 10 less than 10 क्योंकि यह false एक तरह से condition तो क्योंकि 10 10 से चोटा नहीं होता बराबर होता है तो 0 और 10 less than 3 तो 0 ठीक है इसी तरह से आप आगे के otherwise 0 तो इसको भी देख लेते हैं जी देखिए 10 अगर less than और equal to है 20 के तो देखते हैं क्या आएगा less than और equal to है 10 के तो देखते हैं क्या आएगा और less than और equal to है 3 के तो देखते हैं क्या आएगा सेव किया control as से compile किया और run कर दिया अब देखिए 10 less than or equal to 20 10 less than or equal to 20 condition true तो 1 return होता है 10 less than or equal to 10 क्योंकि 10 अभी भी बराबर तो है less than नहीं है लेकिन बराबर तो है तो 1 10 less than or equal to 3 जीरो condition false हो गई तो 0 ठीक है अब greater than same इसी तरह से greater than greater than y तो अगर x greater than होगा y से तो 1 return होगा otherwise 0 return होगा इसको भी चेक कर लेते हैं 10 greater than 20, 10 greater than 20 और 10 greater than 3 देखिए कुल मिलाकर बात यह है कि operators तो अपना यह मतलब वही रखते हैं जो आपको दिखाई दे रहा है वालत जो वीजिबिलिटी में इनका सिंबल का मतलब है लेकिन आपको यह समझना जरूरी होता है कि यह return करते हैं कुछ आपको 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 यह ठीक है और return 1 या 0 होता है बस ठीक है जो fundamental चीज़ है जो इस topic की fundamental चीज़ है वो यह है बाकी वरन आप तो यह पढ़ी चुके होंगे कही ना कहीं से लेकिन यह चीज़ हम skip कर देते हैं जिसकी वेसे बड़ी दिक्कत आती है ठीक है तो यह चीज़ skip नहीं करनी है compile करते है और run करते हैं देखिए हाँ पर तो देखिए 10 greater than 20 false है तो 0 return हुआ 10 greater than 10 में भी 0 return हुआ 10 greater than 3 में 1 return हुआ ठीक है तो similarly और इसी तरह से हम आगे भी देख सकते हैं greater than or equal to ठीक है तो greater than or equal to same उसमें भी यह होगा कि अगर greater than equal to है तो 1 अब मैं आप इसको खुद try कर सकते हैं ठीक है अच्छा तो greater than हो गया less than हो गया less than equal to हो गया अब एक और होता है उसको देख लेते हैं not x यह क्या है इसको थोड़ा समझते है यह थोड़ा लाग है यह unary operator है not x क्या करता है कि यदि x equal हुआ 0 के तो यह return करेगा 1 ठीक है otherwise 0 ठीक है तो यानि कि यह 0 को 1 करता है और 1 को 0 यह compliment कर देता है जी तो देखते है अच्छा एक चीज और इसमें लिख लें अगर यह 0 है या बलकि ऐसे कहो कि यह positive है या negative है तो जादे better होगा इसमें सारे case clear हो जाएंगे positive या negative के case में यह 0 करेगा otherwise 1 अब otherwise क्या बचा otherwise तो 1 बचा ना 0 बची तो देखिए positive negative है तो 0 और 0 है तो 1 ठीक है तो अब देखिए इसको समझ लेते हैं थोड़ा सा कि यदि आपने लिखा 100 positive number है का not ठीक है not 100 तो देखते हैं क्या print होगा और आपने लिखा minus 100 तो देखते हैं और एक लिखा आपने 0 तो इन तीनों से आपको clear हो जाएगा compile करते हैं और run कर देखिए जी नगेट 100 0 और 0 का negation 1 ठीक है तो यह हमारे relational operators अच्छा अब एक question देखते हैं छोटा सा देखिए बताइए कि इसका answer क्या होगा मैंने हाँ लिखा 10 greater than 5 greater than 2 ठीक है अब देखिए यह expression ऐसा expression है बिल्कुल जो देखने में तो बहुत simple लग रहा है कि भई 10 पांच से बढ़ा होता है और 5 दो से बढ़ा होता है ठीक है चलो इसकी value देखते है कि यह क्या दिखाएगा ठीक है इसका expression का result क्या होगा यह देखते है screen पर save करते है control s से compile करते है और run कर देते हैं देखिए बहुत सारे लोगों ने यह सोचा होगा या अगर आपको यह mathematics नहीं आता ना तो आप इसमें फस जाते बिल्कुल फस्ते कैसे आपके सोचते अरे तो condition ठीक सी लग दी है कि 10 पांस से बड़ा होता है और पांस दो से आप इसे true कहते मतलब यह सही है condition लेकिन देखिए result क्या जननेट हुआ 0 और जनते ऐसा क्यों हुआ देखो 10 greater than 5 क्या जननेट होगा सिर्फ इतना सोचिए पहले अगर आप इसको सोचे इतने को 10 greater than 5 क्या जननेट होगा इससे इससे जननेट हुई 1 ठीक है 1 क्यों जननेट हुआ क्यों यह 10 5 से बड़ा है अब expression क्या बचा इधर क्या लिख खवा है यह greater than 2 तो ऐसी चल रहा फिर आप बताईए 1 greater than 2 क्या जननेट होगा 0 ठीक है तो expression को आपको समझ देखिए आप जब ही समझ पाएंगे जब आप जानते होंगे कि operator से value क्या written हो रही है तो जो complicated expressions होंगे ठीक है तो कोई doubt हो relational operators में तो relational operators हमारे कौन से होते हैं जी हमने देख लिया equality not equality less than less than equal to greater than greater than equal to or not ठीक है तो आपको meaning clear होना चाहिए अब बचती है इनकी देखे अभी हमने सिर्फ इन operators को individually समझाए लेकिन अगर ये mix होकर आ जाएं ठीक है mix होकर in the sense एक expression में एक से जादा आ जाएं जैसे अभी ये था तो इनकी associativity और rank के साब से कैसे execution होगा वह हम अभी नहीं समझेंगे क्योंकि उसके लिए थोड़ी सीजे और जाना जरूरी है तो पहले हम बोर discuss करने आज हमने operators को understand कर लिया तो basically क्योंकि अभी हमें programming करनी है तो मैं idea होना चाहिए कि दो अगर मालो मैं कोई condition दो numbers को मुझे compare करना है तो मैं कैसे करूंगा next topic में हम देखेंगे आज हमने देखा relational operators एक type एक operator और होते हैं जो हमारी मदद करते हैं दो conditions को combine करने में ठीक है समझ गए होंगे आप logical operators, logical AND ठीक है और logical OR तो logical AND और logical OR एक थोड़ा सा मैं अभी सा idea दे दूँ वैसे इसको हम next lecture में discuss करेंगे कि एक बहुत बड़ी misconception होती है इन दोनों operators में तो बहुत सारे लोग इसमें confused होते हैं मतलब उनको confused कि होते हैं वो पता ही नहीं होता होने कि वो actually वो काम कैसे करते हैं ये दोनों operators तो next lecture में हम इन दोनों operators को समझेंगे logical AND और logical OR ठीक है जी तो ठीक है जी आज का lecture हम complete करते हैं अच्छा अगर कोई आपका कोई doubt हो कोई आपकी query हो तो आप मुझे comment करें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो like कर दीजिए और आप चैनल सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि आप मैं जैसे वीडियो अप्लोड करता हूं तो आपको फिर वो आपको mail आ जाएगी ठीक है notification आ जाएगा कि आप जो है ये वाला lecture अप्लोड हुआ है ठीक है जी तो thank you bye bye